जो धतूरा हुता है न मैं धर्शन क्रें हैं जीवन में हुमेसी काटे भी मिले बेटी बड़ी तो मैं मैं मायके दुख देखा और मायके से गई सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्षाल में भी दुख देखने तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्पित करता है उसके जीवन से मैं शूल हटा देता वो तीन दिन लिखें सकंद पुरान माराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो कश्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए यसकंद पुरान का चरित्र फिर मिले न मिले अप्रेम से सुनने आउस पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो शुक्रवार की हो शनिवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोश काल मैं स्याम का समय है दूब रहा हो बिस दूबा ही हो और उस समय पर सूड़ की भूबन के तुरन्त बाद बाबा को धतूर के साथ में बेल पट्री ना चड़ाते हुए बेल पत्री के व्रक्च के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करे जाते हैं महाराआख अपनी जिंदगी में अरचनों को हटाने के लिए पिर आझ आप जिस वेफार में ऊतर साई में उत्र इस दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप आजनाई सक्तें नीचे नहीं आते उन्नती पर ही चड़ें거나 एक विशाक मास की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान का समय जो बड़ी शिवरात्री होती है मागती बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय में दोपाहर के ठीक बारा बजे चाहे फिर वो कोई भी दिन हो मारा शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेलपत्री के व्रप्चे के समर्पित होते हैं मारा इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपाहर बारा वजे वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गस से विचलित कोई व्यक्ति है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं मारा दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का ब्रक्ष है दूतिये शूल में वहां धारण करता हूँ तरतिये शूल थीसरा शूल जो वर्णन करा गया महराज भगवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबर पड़े जो भी पड़े में स्रावन के महिने का जो दूसरा सुंबर होता है उस दूसरे सुंबर में रातरी के समय पर अर्थात्र अब गड़ी और पल करेंगे तो रातरी के देंगे 10 से 12 में 10 से 12 के बीच में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होरता है महरा ये भी हमारी बांधाओं को, हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए, नौकरी सर्विस के लिए, बहुत सारे एक्जाम में आप पेट लिए, गवर्मेंट एक्जाम के लिए वेट लिए, नहीं हो रहा, ये तीन बार मेरे शंकर को बेल पत्री के ब्रक्च के शूल समर्प पाना और उससे अपने को सुप्राप्त को पाना कि बाबा बोले नाथ जी के नाइना शुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्ष का पोधा है माता पारवती के नाइना शुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वरी जिनकी बारा खाम प्रकटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश उमा उमा और महेश का जो चरित्र है कि उमा और महेश का जब प्रागट हुआ उमा और महेश जब दोनों आनंद में विवहोर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोधा तो एक बात द्यान दखिए, शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ, उसमें कोई शूल नहीं है, उसमें कोई काटे नहीं है, पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ, बेलपत्री का पोधा, उसमें काटे हैं, और पारवती के मिलन से भी जो अत्पन हुआ है शंकर के तो पार्वती जी इसकंद पुराण में प्रिश्ण कर रही है भोले नाट जी से कि प्रभू मुझे ये बताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूं मेरी जीजी हों आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रिश्ण को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुन लिए कि शिवजी जिस रुद्राक्च को उत्पन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिलपत्र उसमें भी शूलता है तो बागवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तु मुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कही है प्रभू मैं सुनने के लिए तैयार हूं आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरीका जेठानी ने ये कह दिया देवरानी ने ये कह दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कह दिया तुमारी बहनों ने ये कह दिया तुमारे भाई ने ये कह दिया तुमारे रिष्पजार ने ये बोल दिया ये नारी के लितर ये शूलता रहती है तो अगवान शिव बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं आरादना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में सम्मुक में कुछ नहीं होता हूं हूं तो मेरी दृष्टी में मेरे सम्मुक में कुछ कुछ नहीं होता कि कौन ने क्या करा है कौन ने क्या वोला है कौन क्या कर रहा है उससे मुझे मतलब नहीं होता उससे मुझे कोई मतलब नहीं पर पारवती जब तू अराधना करने भी बेटती है ना तो तेरी चित्वरत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आही जाता है कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूल ता भरी हुई है महाराज बताओ इतने सारे भगवान इखटे कर लिए मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब ये करना पड़ रहा है परशाद लेने के लिए रसोई घर में गई भगवान का भोग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इतने घंटों से मैं समान ढूंड रही फिरीज में मिली नीरा मैंने रख्ये गई थी भगवान जाने कहां चले गई भगवानों को वस्त्र पिना रही है तो शूलता है आलमारी का ड्राज खोला इसमें मैंने समान रखा था नाजने भगवान का शूलता चले गई कोनने हाथ लगए फिर शूलता आ गई भोजन करने वेटे तो शूलता है कोई कारे के लिए जा रहे हो तो शूलता है अर्तात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बनी हुई है और पारवती जब तुम भजन करो तब करो, साधना करो, भक्ती करो उसमें शूलता नहीं होना चाहिए पारवती जी ने कहा भोले ना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुराण, इसकंद पुराण, लिंग पुराण नरवदा पुराण और श्यू महा पुराण ये सारी पुराणे वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है वर्णन कर रहा है, पारवती खंड वर्णन कर रहा है सती खंड वर्णन कर रहा है ओमा सहीता वर्णन कर रही है क्या आप मेरा ये बेल पत्र का स्वरूप आप धारण नहीं करेंगे इसमें शूलता इसलिए भगवान करते हैं नहीं नहीं, धारण तो करूँगा, पर शूल धारण नहीं करूँगा, मैं शूल धारण नहीं करूँगा, मतलब बेल पत्री में हैं, जो काटे लगे रहते हैं बेल पत्री की, उस डाली के अंदर जो काटे शूल रहते हैं, भगवान शूल धारण नहीं कर प्रेम से समर्पित करो तो भगवान शिकार करना, पर भोले ना ये बेल पत्री का जो व्रच्छ है मेरे नइज अश्रू से उत्पन हुआ है, मेरे द्वाश्वा उत्पन हुआ है, फिर तो इन काटों की कोई महत्वता ही नहीं है इन शूल की कोई महत्वता नहीं है आर्वती